नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, फिल्म इंडस्ट्री में हर शुक्रवार किसी की किस्मत बदलती है तो किसी की डूबती है। कभी किसी की फिल्म करके कोई बुलंदियों तक पहुंच जाता है तो कभी छोड़ी हुई फिल्म किसी एक्टर के लिए ज़िंदगी भर का मलाल बनकर ही रह जाती है। सैकड़ों ऐसी फिल्में हैं जहां फिल्म की पहली पसंद कोई और था जो वेरियस रीज़न के चलते उस फिल्म में काम नहीं कर सका और फिल्म को किसी दूसरे ही एक्टर के साथ बनाया गया। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको साउथ इंडस्ट्रीज की कुछ ऐसी ही फिल्मों की जानकारी देंगे जिसकी पहली पसंद कोई और था। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Suriya तमिल इंडस्ट्री के one of the top actors में से एक हैं। इनके कैरियर ग्राफ पर नजर डालें तो इन्होंने gajini, Singham, Kakha Kakha, Chennai versus China और सुराराई पोट्रू जैसी एक से बढ़कर एक फिल्में डिलीवर करी। बात अगर इनकी पहली मेजर सफलता की करें तो वो इनको मिली थी साल 2003 की फिल्म Kakha Kakha से। हालांकि Suriya की इससे पहले भी कई फिल्में चली थी, लेकिन ये सफलता कुछ ज्यादा ही बड़ी थी। फिल्म रिलीज हुई और ब्लॉकबस्टर रही। ये वही फिल्म है जिसको आगे चलकर जॉन अब्राहम के साथ फोर्स के नाम से रीमेक किया गया। खैर, उस समय फिल्म की सफलता ने Suriya को thala Ajith kumar, thalapathy vijay और chiyaan vikram जैसे बड़े एक्टर्स की लिस्ट में लाकर खड़ा कर दिया। यहीं से Suriya पुलिस इंस्पेक्टर के रोल में छा गए। क्या आपको मालूम है कि फिल्म के राइटर और डायरेक्टर ने ये फिल्म किसको माइंड में रखकर लिखी थी? वो थे thala Ajith kumar. दोस्तों, thala Ajith kumar साल 2003 से 2005 के बीच फिल्मों में बहुत कम ध्यान दे रहे थे और उनका मेजर फोकस रेसिंग पर था, जिसकी वजह से उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर ध्यान नहीं दिया और इवेंचुअली ये रोल Suriya की झोली में चला गया। यहीं से Suriya की किस्मत पूरी तरह से बदल गई। इतना ही नहीं, कोइंसिडेंटली Suriya की नेक्स्ट माइलस्टोन फिल्म gajini भी thala Ajith kumar को ही ध्यान में रखकर लिखी गई थी। यहाँ भी अजीत सर ने वेरियस रीजन के चलते फिल्म में काम करने से मना कर दिया और अगेन ये फिल्म Suriya की झोली में चली गई। साल 2005 में फिल्म ने अकेले तमिल बॉक्स ऑफिस पर 50 करोड़ से ज्यादा की कमाई करी और यहीं से Suriya की गिनती तमिल इंडस्ट्री के हाईएस्ट पेड एक्टर में होने लगी। आपको 2003 की फिल्म saamy तो याद ही होगी। हाँ, वही फिल्म जिसने ये साबित किया कि chiyaan vikram एक कंटेंट ओरिएंटेड फिल्में ही नहीं बल्कि मसाला फिल्में भी कर सकते हैं और मासेस में इनकी तगड़ी पकड़ है। सेथु फिल्म से सुर्खियां पाए chiyaan vikram सर की ये फिल्म जब रिलीज हुई तो थिएटर्स के बाहर तगड़ा हुजूम देखने को मिला। विक्रम सर को पुलिस ऑफिसर के रोल में देखना सभी के लिए एक्साइटिंग था। फिल्म रिलीज हुई और बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर रही। फिल्म रिलीज हुई और बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर रही। इतनी बड़ी सफलता की फिल्म के कई रीमेक बने, जिसमें एक रीमेक संजय दत्त की मूवी पुलिस गिरी भी थी। खैर, saamy फिल्म ने 3 से 4 दिन में ही अपना बजट रिकवर कर लिया। फिल्म की 1 करोड़ टिकट बिकी और 100% ऑक्यूपेंसी देखने को मिली। विक्रम सर नंबर 1 पर आ चुके थे। एक्चुअल में इस फिल्म की कहानी भी thala Ajith kumar को ही ध्यान में रखकर लिखी गई थी। यहाँ भी इन्होंने इस प्रोजेक्ट को रिजेक्ट किया और सीधे तौर पर chiyaan vikram को इसका फायदा हुआ। डायरेक्टर राम गोपाल वर्मा ने Suriya को एक मल्टीलिंगुअल फिल्म में साइन करके रखा था, ये एक एक्शन फिल्म थी जिसकी कहानी पुरी जगन्नाथ ने लिखी थी और वही इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले थे। फिल्म का नाम है businessman. जी हाँ, mahesh babu की ब्लॉकबस्टर फिल्म businessman में पहले suriya ही नजर आने वाले थे। वजह यह थी कि इस तरह के रोल में वे इससे पहले सिंघम और Kakha Kakha जैसी फिल्मों में नजर आ चुके थे और अब उनकी डेट्स का इंतजार किया जा रहा था। वे उस दौरान चेन्नई वर्सेस चाइना फिल्म की शूटिंग में कुछ ज्यादा ही बिजी थे। इस दौरान प्रोड्यूसर आर आर वेंकट की एंट्री हुई और राम गोपाल वर्मा इस फिल्म से एग्जिट हो गए। अब पुरी जगन्नाथ के पास पूरी तरह की छूट थी। उन्होंने mahesh babu के साथ pokiri जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म दे रखी थी, इसी वजह से उन्होंने फिल्म में mahesh babu को कास्ट कर लिया। फिल्म ब्लॉकबस्टर रही और pokiri के बाद एक और धांसू फिल्म mahesh babu के हिस्से आई। दोस्तों, allu arjun के करियर पर नजर डालें तो उनकी पहली मेजर सक्सेसफुल फिल्म निकलकर आई थी साल 2004 की फिल्म arya से। इस फिल्म से allu arjun को कमर्शियली सक्सेस तो मिला ही, उसी के साथ उनको फिजिकली एक्सेप्टेंस भी मिल गया, क्योंकि उनकी पिछली फिल्म गंगोत्री में allu arjun को लुक वाइज काफी क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा। सुकुमार के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म ने अपने 4 करोड़ के बजट में 30 करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही। एक्चुअल में इस फिल्म की पहली चॉइस Jr NTR थे, लेकिन Jr NTR ने अपने बिजी शेड्यूल के चलते इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया और इवेंचुअली ये रोल allu arjun की झोली में चला गया। अब आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर arya फिल्म में Jr NTR होते तो आपको कैसा लगता। साल 2017 में एक फिल्म रिलीज हुई थी अर्जुन रेड्डी, जिसने Vijay devrakonda को तेलुगु इंडस्ट्री के टॉप एक्टर्स की लिस्ट में लाकर खड़ा कर दिया। इस फिल्म से पहले Vijay devrakonda का करियर डामाडोल चल रहा था। फिल्म रिलीज हुई और बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त ब्लॉकबस्टर रही। इस फिल्म से Vijay devrakonda का करियर पूरी तरह से चमक गया। एक्चुअल में ये जो रोल था सबसे पहले सर्वानंद को ऑफर हुआ था। सर्वानंद को इस फिल्म की कहानी पसंद भी आई और उन्होंने हाँ कर दिया। उस समय फिल्म के प्रोडक्शन को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था। सर्वानंद ने फिल्म के डायरेक्टर को कई प्रोड्यूसर्स तक पहुंचाया। बाद में इस फिल्म को डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा के भाई ने ही प्रोड्यूस किया और अचानक फिल्म के हीरो बन गए Vijay devrakonda. सर्वानंद को बाद में बहुत खला। ये फिल्म उनके करियर को नेक्स्ट लेवल पर ला सकती थी। फिल्म देखकर सर्वानंद ने खूब तारीफ भी करी और उन्होंने माना कि शायद वे इस रोल को इतनी अच्छे तरीके से परफॉर्म न कर पाते। दोस्तों, Vijay devrakonda की एक और फिल्म है जो इनके फैंस को खूब पसंद है। इस फिल्म का Vijay devrakonda के करियर में भरपूर योगदान रहा और आज जो इनकी इतनी तगड़ी फैन फॉलोइंग है उसमें कहीं ना कहीं एक वजह ये फिल्म भी है। दोस्तों, इस फिल्म का नाम है geetha govindam. 5 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 130 करोड़ की कमाई करी और तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही। इस फिल्म ने Vijay devrakonda के स्टारडम को नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा दिया। दोस्तों, एक्चुअल में इस फिल्म की पहली पसंद कोई और ही था। दरअसल इस फिल्म के डायरेक्टर परशुराम allu arjun को इस फिल्म में कास्ट करना चाहते थे। इवन फिल्म के प्रोड्यूसर भी allu arjun के पिता अल्लू अरविंद ही थे, लेकिन allu arjun के मुताबिक वे इस रोल के लिए कंफर्टेबल नहीं थे।
उन्हें लगता था कि इस फिल्म के लिए किसी नए हीरो को लेना ज्यादा सही रहेगा। इस तरह ये रोल Vijay devrakonda की झोली में गया और उनकी किस्मत पूरी तरह से पलट गई। दोस्तों, एस एस राजामौली और prabhas ने अब तक दो फिल्मों में काम किया है। एक थी साल 2005 की छत्रपति और दूसरी है बाहुबली फ्रेंचाइजी। लेकिन इससे पहले भी एस एस राजामौली prabhas को simhadri फिल्म में कास्ट करना चाहते थे। उस समय तक एस एस राजामौली की एक ही फिल्म रिलीज हुई थी। वे फिल्म इंडस्ट्री में नए थे और prabhas उन पर पूरी तरह से ट्रस्ट नहीं कर पा रहे थे, जिसके चलते उन्होंने इस फिल्म को रिजेक्ट कर दिया। बाद में इस फिल्म में Jr NTR को as a lead hero cast किया गया, जिसकी मेन वजह यह थी कि S S Rajamouli Jr NTR के साथ इससे पहले स्टूडेंट नंबर वन नाम की फिल्म बना चुके थे। फिल्म रिलीज हुई और 100 दिनों तक चलती रही। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही और सही मायने में इसी फिल्म से Jr NTR को एक बड़ी सफलता हाथ लगी। यहाँ से Jr NTR का करियर सही ट्रैक पर आ गया। prabhas को ये फिल्म बहुत खली। खुद prabhas ने एक इंटरव्यू में बोला कि simhadri मूवी रिजेक्ट करने के बाद छत्रपति फिल्म के लिए उन्हें बहुत संकोच हो रहा था, लेकिन फिर भी prabhas ने भारी मन से एस एस राजामौली से बात करी और राजामौली ने उनको छत्रपति फिल्म में as a lead hero cast कर लिया, जो इवेंचुअली prabhas के करियर की एक माइलस्टोन फिल्म बनी। साल 2006 में पुरी जगन्नाथ के निर्देशन में एक फिल्म बनाई गई थी जिसने तेलुगु बॉक्स ऑफिस को पूरी तरह से हिला के रख दिया। ये फिल्म थी pokiri, वही फिल्म जिसको कई भाषाओं में रीमेक किया गया, जिसमें एक वांटेड भी थी। फिल्म में लीड हीरो के तौर पर mahesh babu नजर आए। 10 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 66 करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही। इसी के साथ इस फिल्म ने इंद्रा द टाइगर के रिकॉर्ड को भी तोड़ा और ये फिल्म अपने समय की तेलुगु इंडस्ट्री की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन गई। फिल्म की सफलता ने mahesh babu को बिना किसी डाउट के नंबर 1 सुपरस्टार कंसिडर करा दिया। आपको तो मालूम होगा कि अर्ली 2000 से mahesh babu और pawan kalyan का सीधे तौर पर कंपटीशन चलता आया है। यहाँ pawan kalyan से एक भारी गलती हुई, क्योंकि pawan kalyan पुरी जगन्नाथ के साथ भद्री नाम की फिल्म में काम कर चुके थे। इसी वजह से पुरी जगन्नाथ की पहली पसंद pawan kalyan ही थे, मगर pawan kalyan के पास डेट्स की प्रॉब्लम थी, जिसके चलते ये रोल mahesh babu की झोली में चला गया। अब बात करते हैं एक ऐसी फिल्म की जिसको करने के लिए दो लेजेंडरी एक्टर्स एग्री थे, मगर यहाँ पर अर्जुन सरजा की किस्मत कुछ ज़्यादा ही बुलंद निकली। ये फिल्म थी मुधालवन, वही फिल्म जिसको हिंदी में नायक के नाम से बनाया गया है। फिल्म को इसके सब्जेक्ट के चलते काफ़ी पसंद किया जाता है। एक्चुअल में फिल्म की पहली पसंद rajinikanth सर थे। rajinikanth सर को इस फिल्म की कहानी पसंद भी आई, लेकिन rajinikanth सर के पास अगले 2 सालों तक की डेट्स ही नहीं थी। इसके बाद इस फिल्म के लिए thalapathy vijay को ऑफर किया गया, मगर thalapathy vijay अपने करियर के शुरुआत में इस तरह के हैवी सब्जेक्ट पर काम करना नहीं चाहते थे। इसके बाद इस फिल्म के लिए कमल हसन को अप्रोच किया गया। कमल हसन भी फिल्म को करने के लिए एग्री हो गए, लेकिन उन्होंने फिल्म की शूटिंग को 10 महीने डिले करने को कहा। यहाँ एस शंकर एग्री नहीं हुए और उन्होंने इस फिल्म को अर्जुन सरजा के साथ ही बना डाला और ये फिल्म कितनी बड़ी सफल रही इसको बताने की जरूरत नहीं है। अगली फिल्म है 2012 की इथरन यानी कि रोबोट, जिसमें rajinikanth और ऐश्वर्या राय नजर आई थी। दोस्तों इस फिल्म पर एस शंकर ने 2001 में ही काम शुरू कर दिया था। उस समय rajinikanth और ऐश्वर्या राय वाले रोल के लिए कमल हसन और प्रीति जिंटा को कास्ट किया गया था। एवं इन दोनों के कई सारे फोटोशूट भी हो चुके थे। फिल्म अपने डेट प्रॉब्लम और बजट इशू के चलते डब्बा बंद हो गई और कई सालों तक यूं ही पड़ी रही। फाइनली 2008 में फिल्म पर दोबारा काम शुरू हुआ और इस बार फिल्म में लीड हीरो के तौर पर rajinikanth और लीड एक्ट्रेस के तौर पर ऐश्वर्या राय को कास्ट कर लिया गया। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। दोस्तों हम इस टॉपिक पर और भी कई सारे वीडियो ला सकते हैं, आपका हुक्म सराखों पर। अगर आप इस वीडियो का पार्ट टू देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। साथ ही साथ अगर आपके पास कोई अच्छा सा टॉपिक हो तो हमें ज़रूर सजेस्ट करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।